Hello everyone, नमस्कार सभी को और शुप्रभात आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं 16 अक्टूबर के करेंट फिर्स तो चरिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के पहला सवाल हमारा है, as usual हम टेक के बारे में पूछते हैं तो वर्ल अनस्थिशिया डे कब मनाया जाता है औप्शन्स हैं आपके October 13, October 14, October 15 या October 16 तो जवाब है इस सवाल का October 16, October 16 को वर्ल अनस्थिशिया डे मनाया जाता है ठीक है? अगर आप लोगों को इस वीडियो का PDF चाहिए तो उसके लिए आपको टेलिग्राम चैनल डाउनलोड करना होगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और कॉमेंट सेक्शन में दिया गया है आप टेलिग्राम पर जाकर सीधे सर्च भी कर सकते हैं एड दरेट अमंत्रिवेदी तो आपको वहां से भी मेरा चैनल मिल जाएगा और इसके अलावा आप लिंक पर क्लिक करके भी जॉइन कर सकते हैं आप इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर आप सर्च कर सकते हैं एड दरेट अमंत्रिवेदी डबल आई एंड में लगाएंगे तो आप Instagram पे आपको मेरी profile मिल जाएगी और वहां से भी आप मुझे follow कर सकते हैं चले, तो हमने पढ़ा day के बारे में, अब हम इसके सारी सीजों के बारे में जान लेते हैं देखे, October 10 हमने पढ़ा था World Mental Health Day, October 10 को होता है World Mental Health Day 11 था International Day of Girl Child, 12 है World Arthritis Day, October 13 है World Calametry Control Day या UN International Day for Natural Disaster Reduction, October 14 है World Standard Day या फिर International E-Waste Day, ठीक है, दो दिन हमने एक कल पढ़े थे इसके अलाबा, October 15 की बात करेंगे, तो वो है आपका Pregnancy and Infant Loss Remembrance Day Global Hand Washing Day, या फिर World Students Day भी आज है, और International Day of Rural Women भी आज है ठीक है, यहनि की 15 October को था, और October 16 को World Food Day और World Anesthesia Day और World Spine Day है, ठीक है, अब October 15 को World Students Day क्यों मनाते हैं World Students Day इसलिए मनाते हैं, विश्व चातर दिवस हर साल 15 October को मनाया जाता है यह दिन भारत के पूर्वराश्ट्रपती स्वर्गिय, डॉक्टर एपी जी अब्दुल कलाम की जैनती के सम्मान में मनाया जाता है 2010 से संक्तुराश्ट संगिठन ने शिक्षा और उनके शातरों के डॉक्टर कलाम के प्रयासों को स्विकारने के प्रयास में 15 अक्टूबर को विश्व चातर दिवस के रूप में चिन्नित किया विश्व चातर दिवस का वर्तमान 2021 विसे लोगों, ग्रह, सम्म्रद्य और शान्ती के लिए सीखना है ठीक है एपी जी अब्दुल कलाम का जन्व 15 अक्टूबर 1931 को धनुष कोडी रामिश्वरम तमिलाडू में हुआ था पूरा नाम अब्दुल पाके जैनू लाबदीन अब्दुल कराम था 2002 में उन्हें भारत के राश्पती के रूप में चुना गया था ठीक है इसके लाबा उन्हें बहुत सारे अवार्ड मिले हैं जैसे कि पद्भूशंड, पद्म विभूशंड, भारत ररत में, रामानुजन पुरस्कार, आदि कई सारे पुरस्कार मिले हैं और इसके अलावा जो UPTU यानि कि जो उत्तरप्रदेश टेक्निकल इन्युवर्स्टी थी उसका नाम बदल के भी APJ अब्दुलकलाम टेक्निकल इन्युवर्स्टी कर दिया गया था अगला है तो आपका ये सवाल है आपर कि C के प्रहलाद अवर्ड किसे मिला है तो इसका जवाब है हमारा सत्या नडेला सत्या नडेला को C के प्रहलाद पुरसकार मिला हुआ है अभी मिला है और ये जो हमने बाकी नाम लिखे हैं सुन्दर पिच्चाई इस समय CEO हैं Google के सत्या नडेला, Microsoft के, शांतनू नरायन, अडॉप के और अजैपाल सिंग बगगा ये Mastercard के CEO हैं ठीक है तो जवाब है भारत और अमरीकी, भारत ही अमरीकी Microsoft के CEO सत्या नडेला ने Microsoft के तीन अन्य शीर्स नेताओं के साथ वर्ष 2021 के लिए Global Business Sustainability Leadership के लिए प्रतिश्ठित C के प्रहलात पुरस्कार जीता है, Microsoft के चार शीर्स नेताओं को 2030 तक Microsoft के Carbon नकारात्मक कंपनी में बदलने और 2050 तक इसके सभी एतिहासिक सर्जन को हटाने के लिए उनके सायोग के नेतुरत के लिए प्रतिश्कार मिला है, यानि कि उन्होंने जो Carbon Less Company बनाने की बात कही है 2030 तक और 2050 तक उसके सभी तरीके के सर्जन को खतम करने की बात की है, इस वज़े से उन्हें प्रतिश्कार मिला है इसके संस्थापक सलाकार बोड के सदसे सीके प्रहलाद के नाम पे बनाया गया था या पुरुसकार वैश्की करन की दुनिया में स्थिरता, नवाचार और दीर कालिक वेबसाय सफलता के बीच मौलिक सब्मंद का उधारण देने के लिए विजयताओं को मानिता देता है इसके लबा ये और हमारी एक न्यूज है कि UNHRC UNHRC, United Nations Human Rights Commission भारत संहिंट राश्र मानवादिकार परिशत के लिए रिकॉर्ड छटवे कारेकाल के लिए भारी महुमत के साथ फिर से निर्वाचित हुआ है भारत को 14 अकुबर 2021 को संहिंट राश्र मानवादिकार परिशत के लिए 2022-2024 के कारेकाल के लिए महा सबह में भारी महुमत के साथ फिर से चुना गया सेंट राष्ट निकाय में रिकॉर्ड छटे कारेकाल के लिए भारत के फिर से चुनाओं को नई दिली के दूत ने बहुल वाद बलोकतंत्र और समविधान में नहित मौली का दिकारों में देश की मजबूत जणों के मजबूत समर्थन के रुप में वर्नित किया अगला सवाल है मारा नाकपुर का कौन सा बच्चा भारत की नवीनतम महिला ग्रैंड स्लैम ग्रैंड मास्टर बन गया तो ग्रैंड मास्टर में कहते है जो चेस्ट में विजयता बनता है प्रतिशा बोटा वी वार्शिनी दिव्या देश्मुक या सुब्भारमन इन में से कौन सा चाइल्ड प्रोडीजी का मतलब होता है ऐसा बच्चा जो बच्चपन में बहुत ही विलक्षन प्रतिवा का धनी बच्चा उतो जैसे कि ये बच्चा तो इन में से कौन इन्होंने वर्ल्ड ग्रैंड मास्टर बन गया है तो इसका नाम है इंडियास 21st वो पोस्ट में पहले शनिवार ग्रेंड मास्टर में अपना दूसरा अंतराश्टिये मास्टर हासिल करने के बाद भारत की 21 महिला ग्रेंड मास्टर बन गई है तो भारत के लोग चैश में हमेशा से चाह रहे हैं अगला सवाल है विच टीम हाज वन आईपील 2021 आईपील के ऊपर में अलग से पूरा एक वीडियो बना दूंगे डिट्रिल जिसमें आईपील से रेलेट सारे कोश्टन्स आपको मिल जाएंगे तो आईपील 2021 के स्टीम ने जीता है तो भाईया इसका जवाब को मालूम है और अंसर हो जाएगा चेननाई सुपर किंग चेननाई सुपर किंग ने आईपील 2021 वीनर है थोनी का यह थे, तीन सवा मैच था अज एक एक वाद तेन से कंपनी के शीरसक प्रायोजन के लिए आखिल भारतीश फेस्ते के साथ एक समझोते पर इस्ताक्षर किया है तो इसका जवाब है Mobile Premier League Mobile Premier League ने All India Chess Federation के साथ में Title Sponsor के लिए शाइन किया है Which of the following state has announced a scheme to melt temple jewellery मंदिरों के आभुशनों को पिगलाने की लिए किस राज ने योजना शुरू की है Kerala, Tamil Nadu, Karnatka या आंदरप्रदेश तो इसका जवाब है आपका Tamil Nadu Tamil Nadu के Chief Minister है MK Stalin MK Stalin ने इस scheme को इस योजना को बताया है वहाँ के Capital है Chennai और RN Ravi वहाँ के गवर्नर है Kerala की राजधानी है Tirvantpuram, Pindraai Vajan वहाँ के Chief Minister है Mohamed Aarif Khan वहाँ के गवर्नर है Karnataka की राजधानी है Bangalore, Baswar Raj, Bommai वहाँ के Chief Minister है और Thavar Chand Gailod वहाँ के गवर्नर है आंदरप्रदेश की राजधानी है Amraavati और इसके CM है Y.S. जगन मोहन रेड़ी और गवर्नर है Vishwabhushan Harichan Tamil Nadu के मुख्य मंत्री मंदिरों से सम्मंदित अगला सवाल है वहाँ पर आपका साइना नेवाल तो इसका आंसर हो जाएगा आपका Amitabh Ghosh Amitabh Ghosh ने ये किताब लिखी है The Netmax Curse Parables for a Planet in Crisis और Rajneesh Kumar की हमने किताब पढ़ी थी अभी हाल में ही The Custodian of Trust ये SBI के former chairman भी है Custodian of Trust A Banker's Memoir Suresh Rehna की किताब Autobiography है उसका नाम है Believe और Signer Newell की Autobiography है जिसका नाम है Playing to Win ठीक है Amitabh Ghosh कौन है Amitabh Ghosh एक भारती लेखक है जिनहें 54th Janani Pat Award यानि 2018 का Janani Pat Award भी मिला था वो भारत का सर्वोच साहितिक समान है जो अंग्रेजी उपन्यास में अपने काम के लिए जाना जाता है खोश के महत्वा कंक्षी उपन्यास राष्टी और वेक्तिगत पहचान विशेशरुप से भारत दक्षिरपूर वेशिया के लोगों के प्रकृतिकली जानाच के लिए जटल कथा रणनेतियों को उप्योग करते हैं 2019 जो आकरी जनाणी पता वाड़ अनाउंस हुए थे वो 2019 में हुए थे और उसके बिनर है अकितम अचुतम नमभुतरी ठीक है मैं नहीं प्रणाउंस कर पा रहा हूं क्योंकि नाम ये मल्याली में है और मल्याली राइटर है ये ठीक है आप नाम ध्यान रखेगा अगला है मिनिस्टर Office of Information and Broadcasting और उसके और उसके मिनिस्टर और सब्लडिया और प्रकृतिक गैस मंत्री है और और आर्के ऋ आपके औरजा मंत्री है ठीके, हमने यह क्यों पढ़ा, क्योंकि Unrock Thakur ने My Parkings App लॉंच किया है, जो कि दिल्ली में पार्किंग स्लॉट के बारे में बताएगा, तो Unrock Thakur ने दिल्ली में ऑनलाइन पार्किंग स्लॉट बुक करने के लिए लोगों के लिए My Parkings App लॉंच किया है विश्व की सर्वस्रेश नियोकता रैंकिंग में कौन सी कंपनी शीर्स पर है, विच कंपनी है, विश्व के बेस्ट इंप्लॉयर रैंकिंग में किस कंपनी ने टॉप किया, ओप्शन से Reliance, Samsung, Google या फिर Microsoft, इसका जवाब है आपका Samsung, Samsung ने, which has विश्व में अगर आप बात करेंगे, तो Samsung पहले नंबर पर है, second नंबर पर IBM है, Samsung आपकी South Korea-based company है, IBM आपकी United States-based company है, third नंबर पर Microsoft है, United States company है, और fourth नंबर पर Amazon है, United States-based company है, भारत की अगर बात करें तो भारत में टॉप किया है Reliance Industries ने, इसकी रैंकिंग है 52nd, उसके बाद ICICI Bank है, 61st, ICICI Bank का कोई employee ये video देख रहोगा, तो उसे shock लग सकता है, कि भारत में अगर second number पर हम बात करें employer की, तो वो ICICI Bank है, third number पर SDFC Bank, ICICI Bank का employee हो, तो comment जरूर करिएगा, SCL Technology के में rank है 90th, SBI 119, SBI भी दुनिया में है, अगर हम भारत की बात करें तो तीसरे, चौते, पांचवे, छटे, 6th number पर है, as an employer, Lassen Intervo, L&T 127, Bajaj 215, Axis Bank 254, Indian Bank 314, OINGC 404, ये world ranking है, और अगर भारत में बात करें तो ये top 10 हो जाती है हमारी, ठीके, SBI के P.O, अगर कोई comment दे, video देख रहा होगा, तो वो कहेगा, अच्छा, हम विश्मार दुनिया में च्टे number पर, as an employer में है, Who is the MD of Axis Bank, Axis Bank का MD कौन है, दिनेश कुमार खरा, अमिताब चौधरी, संधी बक्षी, और फिर उदय कोटक, तो Axis Bank के MD का नाम है, आपका, अमिताब चौधरी, और इन्हें, RBI के दौरा, दूसरा term, प्रोसीड करने की अनुमती मिली है, दिनेश कुमार खरा, हम कई पार प्रूफ किया है, इनका re-appointment, अमिताब चौधरी का है, as a managing director of private sector Axis Bank for a period of 3 years, ठीक है, Axis Bank के एक नियामक फाइलिंग में कहा कि विस्तारी 3 साल के अवधी 1 जनवरी 2022 से प्रभावी रहेगी, भारतीरी जर्वाएंग 14 October 2021 को अपने पत्र के मातम से इनकी नियुक्ति को इसका भारतीर बैंक संग का अध्यक्ष किसे चुना गया है, who has been elected as the new chairman of Indian Banks Association, options है आपके AK Goyal, Gobind Jain, Rajkirun Raiji या फिर Rakesh Sharma, तो इसका जवाब है हमारा AK Goyal, AK Goyal को भारतीर बैंक संग का अध्यक्ष चुना गया है, ठीक है, और Yuko Bank, Yuko Bank के MD जो है, AK Goyal को IBA का नया अध् Association का, इसके पूर्व अध्यक्ष थे, Rajkirun Raiji जो की Union Bank के CEO और MD थे, उपाद्यक्ष है इसके दिनेश कुमार खरा, SBI के अध्यक्ष है, ये हमने अभी पढ़ा, LV प्रभाकर भी उपाद्यक्ष चुने गया है, Deputy Chairman चुने गया है, ये Kenera Bank के MD है, और Rakesh Sharma, IDBI Bank के MD है, ये त Chief Financial Officer भी बनाये गए हैं, जो की जिनका नाम है Gobind Jain, और Investment Bank के MD और CEO का नाम है सुमन्त कतपालिया, 1994 में ये बैंक बनी थी, founder है SP Hinduja, और इसके New CFO, Chief Financial Officer बने हैं, Gobind Jain, Former CFO थे, SV जारेगाओं कर, ठीक है, FV जारेगाओं कर, Former CFO थे, और अभी बने हैं, Gobind Jain. इसके अलावा सवाल है, अंतर राष्टी क्रिकेट परिस्द, ICC ने पुरुषों के T20 विश्वकप के दौरान, मानसिक, स्वास्ते और बच्चों और किशोरों की भलाई के बारे में, जागरुकता बढ़ाने के लिए, निमलिखित में से किसके साथ भागीदारी की हैं, options ह UNDP, UNEP, UNICEF या UNESCO, तो mental awareness विलाने के लिए, ICC ने किसके साथ में भागीदारी की हैं, तो जवाब है UNICEF, UNICEF के साथ में, ICC ने करार साइन किया है, for mental awareness, UNDP किया है, United Nations Development Program, विकास का रिक्रम, UNEP किया है, United Nations Environment Program और इसका Headquarters है, Nairobi, Kenya में, UNICEF है, United Nations Children's Fund, इसका Headquarter है, Newark में, और UNESCO ह United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization और इसका Headquarter है, Paris, France में, इसके अलावा, Manipur के Chief Minister ने, Chief Minister's Health for All एक Scheme लाँच की है, Manipur के Chief Minister है, B.R.N. Singh, Capital है, Imphal, और Governor है, La Ganesha, ठीक है, इसके अलावा, BPCL ने Automated Fueling Technology, U-Fill, लाँच की है, BPCL के 143 दन भरने के तकनीक, U-Fill, लाँच की है, इसके अलावा, भार Metallurgy के काम में आता है, Metallurgic Coal, मिके शेतर में सहयोग के लिए, रूस के साथ समझावता, ग्यापन पर हस्तियक्षर की है, M.O.U. sign किया है, और भारत के स्पाथ मनुत्री का नाम है, रामचंदर प्रशाद सिंग, ध्यान रखेंगे, चीन ने अपना पहला SOR अवलोकन उपग गति शक्ती National Master Plan के तहत, भारत 500 Multimodel Cargo Terminal स्थापित करने वाला है 2024 बच्चीज तक, ठीके, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, और इसके अलावा आपको आज The Hindu और Indian Express की Vocabulary का वीडियो मिलेगा, साथ ही साथ आपको IPL में जो कुछ भी से भी जितने भी सवाल बन सकते हैं, इसको शेर करिए जिसे कि थोड़े और लोगों तक हम पहुंच सकें और PDF डाउनलोड करने के लिए आप Telegram चैनल जोइन किजिए, थैंक यू सो मुच पर वाचिंग इस वीडियो, थैंक यू सो मुच बाबाई